ये बताइए कि ये परीक्षा कैसे क्लियर करेंगे, कैसे हम इस जो एग्ज़ाम है उसकी बढ़िया सी तैयारी कर पाएंगे और हमारे लिए कैसे आसान होगा ये तैयारी, क्योंकि हमें तो पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है, चीज़ें आसानी से याद नहीं होती है, न्यूमेरिकल्स मुश्किल लगते हैं, जो मैथ्स के क्वेश्चन हैं वो मुश्किल लगते हैं, तो हम कैसे आसानी से तैयारी कर सकते हैं। तो आप सभी के लिए एक ट्रिक के माध्यम से तैयारी का एक स्ट्रक्चर हमने डिजाइन किया है और इसके लिए हमने अलग अलग स्टेट्स के लिए अलग अलग बैचेज ला रखे हैं। जैसे यूपी के लिए है विजय बैच, ठीक है, और बिहार के लिए है लक्ष्य बैच, झारखंड के लिए है योद्धा बैच और उत्तराखंड के लिए है अभिनंदन बैच, ठीक है। ट्रिक के माध्यम से आप कैसे तैयारी कर पाते हैं, जैसे हम इस प्रश्न को दिखाएं, जैसे आप क्वेश्चन देखेंगे पहले ही जो बच्चे ऐसे क्वेश्चंस के ऊपर प्रैक्टिस नहीं करे हैं, ट्रिक नहीं पता है, तो वो देखकर ही इस क्वेश्चन को डर जाएंगे। और ये ऐसे क्वेश्चंस जो करड़ी वाले होते हैं, जो अनंत वाले होते हैं, वो बार बार रिपीट होते हैं आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, आप सबसे पहले जब भी आपको ऐसे बहुत सारे करणी वाला जब क्वेश्चन मिले, ठीक है, तो इसमें आपको सिंपल कैसे करना है इस क्वेश्चन को, यहाँ पे जो भी नंबर करड़ी के अंदर लिखा हुआ है सबसे पहले तो उस नंबर को आपको नोट कर लेना है, ठीक है। और उस नंबर को नोट करने के बाद आपके जितने भी स्क्वायर रूट हैं उनको काउंट कर लेना है। तो आप काउंट कर लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, टोटल कितने हैं, छः हैं। तो देखिए यहाँ पे छह स्क्वायर रूट हैं, तो आप यहाँ पे फाइव जो भी नंबर अंदर लिखा हुआ है उसको नोट कर लीजिए, उसके पावर में टू लगाइए और जितनी भी करड़ी हैं उनके ऊपर में आप यहाँ पे पावर लगा दीजिए, यानी टू की पावर सिक्स हो गई और टू की पावर सिक्स ऊपर लिख करके इसमें से एक घटा दीजिए और इसको कैलकुलेट करके फाइनल आंसर लिख दीजिए five to the power sixty four और ऊपर हो जाएगा सिक्सटी थ्री। तो यहाँ पे आपका जो आंसर आएगा वो five to the power sixty three upon sixty four आएगा। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है अगर आप सॉल्व करने बेसिक मेथड कन्वेंशनल मेथड से इसको सॉल्व करने के लिए बैठेंगे तो काफी लंबा टाइम लग जाएगा, लेकिन मैंने जो मेथड बताया उस माध्यम से आप ऐसे कोई भी क्वेश्चन अपनी बुक से उठा लो और आप सेकंडों में विद इन सेकंड टेन सेकंड के अंदर में आप आंसर को दे सकते हो और टेन सेकंड के अंदर ही आपका आंसर मिल जाएगा। Option number C is the right answer, यहां पे करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए ऐसा एक क्वेश्चन नहीं, अन्य क्वेश्चन भी हम बताएंगे। देखिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है x is equal to square root के अंदर टू प्लस टू, ऐसे करते हुए ये कहां तक जा रहा है, इनफाइनाइट तक जा रहा है। अनंत अनंत देख करके पहले ही बच्चे डर जाते हैं और ऐसे क्वेश्चन आते हैं हर साल, क्योंकि उसको थोड़ा सा परीक्षा को कठिन बनाना है और कठिन नहीं बनाएगा तो सभी पास कर लेंगे एग्जाम को। तो देखिए कभी भी ऐसा क्वेश्चन मिले आपको तो इक्वल टू में आपको x या फिर y मान लेना है। अगर x और y दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो आप मान लीजिए। फिर इसको x को या y को नीचे लिखिए, x है तो x ही मान लो, x ही रखेंगे हम, और x के ऊपर टू हमने यानी कि पावर में टू लगा देंगे, इज इक्वल टू को वैसे ही रखेंगे और जो भी अंदर बार बार रिपीट हो रहा है उसको नोट कर लेंगे। अगर उसके बगल में प्लस है तो प्लस लिखेंगे और माइनस है तो माइनस लिखेंगे। अब यहाँ पे दोबारा से हम x लगा देंगे। अब x की जगह पे ऑप्शन में देखिए अलग अलग नंबर्स दिए हुए हैं, इनमें से रख करके फटाफट से चेक कर लेंगे, जिस नंबर से ये जो हमारा इक्वेशन है ये सेटिस्फाई कर जाएगा वही हमारा राइट आंसर होगा। जैसे हमने ऑप्शन नंबर बी देखा यहाँ से कि दो जो है वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो आप सीधे दो रखिए, दो एक्स की जगह पे, तो टू का square is equal to two plus two, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि इसने इसको वेरीफाई कर दिया है। दो का स्क्वायर चार is equal to two plus two is equal to कितना होता है भाई फोर, तो left hand side is equal to right hand side, तो इस हिसाब से हमारा ये आंसर एकदम परफेक्ट एकदम सही है। ठीक है, ऐसे ही अगर आप एक, तीन या फिर चार रखेंगे तो इनमें से कोई भी आपका सही नहीं आएगा, वेरीफाई नहीं करेगा इस इक्वेशन को। तो इस तरह से आप कुछ ही सेकंड में करेक्ट आंसर अपना पकड़ सकते हो मैथ में। ठीक है, यही नहीं, आगे चलिए कुछ और भी हम आपको जादू यहाँ पे दिखाते हैं। देखिए ये क्वेश्चन दिया है जिसमें कह रहा है युगपत समीकरण two to the power x plus y is equal to one तथा दिया हुआ है आपका two to the power x minus y is equal to four और का हल ज्ञात कीजिए, find solution of given expression. जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसका सॉल्यूशन फाइंड करना है, यानी x and y की वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए जो सामान्य लोग होंगे वो x और y की वैल्यूज को फाइंड करने के लिए इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना शुरू कर देंगे, लेकिन आपके लिए इस प्रश्न को हल करना बहुत आसान होगा। क्यों? क्योंकि आपका देखिए x and y पूछ रहा है और x and y आपके ऑप्शन में ही दिया हुआ है, तो आप यहीं से ऑप्शन को रख करके चेक करिए एक एक करके, जो इस दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देगा वही राइट आंसर होगा। तो x बराबर वन और y बराबर माइनस वन दिया, यहाँ पुट करेंगे तो टू की पावर वन और minus one is equals to बात करें टू की power zero is equals to one आ रहा है, इसको सेटिस्फाई कर रहा है। चलिए दूसरा इक्वेशन भी चेक करेंगे क्योंकि एक से हो सकता है कि कुछ गलती हो जाए। तो टू की पावर x की जगह पे यहाँ पे वन रखेंगे और y की जगह पे देखिए यहाँ पे माइनस वन है और यहाँ भी माइनस है, तो माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, टू की power two is equals to यहाँ पे आ जाएगा फोर। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ भी बराबर में फोर है, दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। Option number A is the right answer. अन्य दो कोई भी यहाँ पे आप इक्वेशंस के जो है एक्स एंड वाई के कोई भी ऑप्शंस का जो एक्स एंड वाई का वैल्यू है वो इक्वेशंस में रखेंगे, वो सेटिस्फाई नहीं करेगा, वो राइट आंसर नहीं देगा आपको। ठीक है, तो ये हो गया आपकी मैथ्स की बात। लेकिन मैथ्स से ही तो आपकी परीक्षा नहीं निकल जाएगी ना भाई, आपको केमिस्ट्री भी पढ़ना है, आपको फिजिक्स भी पढ़ना है। तो चलिए केमिस्ट्री के ऊपर आ चुके हैं हम लोग।
जय हिंद, sonu sir classes आप सभी के लिए Polytechnic Entrance Examination 2023 की तैयारी के लिए लाया है इंटरेक्टिव कोर्सेज। अगर आप यूपी से हैं तो आपके लिए है विजय बैच, अगर आप बिहार से हैं तो आपके लिए है लक्ष्य बैच, अगर आप झारखंड से हैं तो आपके लिए है योद्धा बैच, और अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आपके लिए है अभिनंदन बैच। तो इन सभी में जाकर के आप इनरोल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बिना ज्वाइन किए इस कोर्सेज के कंटेंट को देखना चाहते हैं तो ऑल कोर्सेज में जाकर के व्यू डेमो पर क्लिक करके आप सभी कंटेंट को देख सकते हैं, जिसमें आपको मिलता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के 21 सेट ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर, साथ ही में subject wise
Live theory plus objective classes,
subject wise chapter wise quizzes आपको मिल जाते हैं। साथ ही आपको टारगेट 2023 टेस्ट सीरीज मिल जाती है, जिसमें आपको 21 सेट के मॉक टेस्ट के साथ साथ वीकली टेस्ट क्वेश्चन पेपर और यहाँ पे गेस पेपर 2023 भी मिल जाएगा। और इसमें कुछ फ्री टेस्ट भी हैं जिसमें आप अपने डेमो के आधार पर इन सभी में चेक कर सकते हैं, आप टेस्ट दे सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पे टेस्ट के बाद रिजल्ट में एक्यूरेसी देख पाएंगे, अपने मार्क्स देख पाएंगे, अपने रैंक को देख पाएंगे कि आपका रैंक जितने भी बच्चे ने एग्जाम दिया है उनमें से कौन सा रैंक है। ये जो कार्ड है, जो रिजल्ट है, वो अपने दोस्तों के साथ आप शेयर कर सकते हैं। तो आज ही जाइए, फ्री में टेस्ट दीजिए और जो रिजल्ट है वो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और मैं आपको बता दूं कि जो फर्स्ट 500 स्टूडेंट्स हमारे इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे उनको मिलने वाला है एक्सक्लूसिव 20% का डिस्काउंट और आपको यूज करना होगा कोड टारगेट 2023। तो टारगेट 2023 यूज करिए और इस कोर्स पे एक्सक्लूसिव डिस्काउंट पाइए।
क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री में कि दूध से दही का बनना जो है वो कैसा परिवर्तन है। शानदार सा कंसेप्ट आपके पास होना चाहिए चीज़ों को समझने के लिए, तभी आप चीज़ों को बहुत आसानी से समझ पाएंगे। कह रहा है दूध से दही का बनना। अच्छा, हमको आप फटाफट से कमेंट सेक्शन में एक आंसर दे दीजिए, क्या दूध से दही एक बार बन गया तो क्या दही से दोबारा आप दूध बना देंगे क्या? क्या ऐसा पॉसिबल है कि अगर दही एक बार बन गई तो आप दोबारा से उसको दूध बना सकते हैं? तो आपका आंसर होगा नहीं। तो दही से दूध आप नहीं बना सकते हैं, इसीलिए ये कौन सा परिवर्तन है? ये आपका रासायनिक परिवर्तन है। अब आप कहेंगे आपने तो पढ़ा ही नहीं, तो आपने पढ़ लिया भाई, यही आपका एक कंसेप्ट तैयार है। दो कंसेप्ट आपके तैयार हो गए, एक तो केमिकल चेंजेस की और दूसरे फिजिकल चेंजेस की। ठीक है, बात को समझिए कि अगर मैं कहूं कि यहाँ पे कोई भी ऐसी चीज है जिसको दोबारा से उसकी ओरिजिनल स्टेट में यानी उसकी पुरानी अवस्था में या उसकी वास्तविक अवस्था में नहीं ला सकते, तो वो केमिकल चेंजेस है यानी कि रासायनिक परिवर्तन है। और अगर आप उसके ओरिजिनल पोजीशन पे ला सकते हैं तो वो फिजिकल चेंजेस है। अब फिजिकल चेंजेस क्या है भाई? भौतिक परिवर्तन। तो देखिए, पानी से बर्फ बनना और बर्फ से पानी बनना। एक बार पानी से बर्फ बन गया तो दोबारा से आप बर्फ से क्या बना लेंगे? पानी बना लेंगे। पानी से बर्फ और बर्फ से पानी, ये प्रक्रिया बनती रहेगी। फ्रिज में रख दो पानी को, बर्फ बन गई, और बाहर निकाल के गर्म कर दो, दोबारा से जो है आपका पानी बन गया। ठीक है, तो ये आपका फिजिकल चेंजेस हो गए। तो देखिए कंसेप्ट शानदार सा यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से मिल जाएगा और शानदार से आपका आंसर भी मिल जाएगा। चलिए, लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन का यहाँ पे क्वेश्चन है। ठीक है, प्रश्न क्या कह रहा है कि सीसे के तीन ऑक्साइडों में सीसा क्रमशः 92.83% है, 90.65% है, 89.10% है। ये आंकड़े जिस नियम की पुष्टि करते हैं, जिसको सेटिस्फाई करते हैं, उसे प्रतिपादित किया था। जिस नियम को ये प्रतिपादित करते हैं, सेटिस्फाई करते हैं, उसको किसने दिया था? पहले तो ये देखो कि किस नियम को प्रतिपादित करते हैं। देखो, हम इसको पकड़ने के लिए सिर्फ एक वर्ड देंगे। देखो, कहीं भी अगर ऑक्साइड आपको दिख गया ना और आपसे किसी भी लॉ की मांग कर रहा है, लॉ पूछ रहा है या वैज्ञानिक का नाम पूछ रहा है, तो सीधे समझना अगर ऑक्साइडों की बात कर रहा है तो यहाँ पे गुणित अनुपात का नियम आपका लगता है। ऑक्साइड जहां आएगा तुरंत समझ लेना कि यहाँ पे गुणित अनुपात का अनुपात का जो है लॉ आता है, नियम आता है। तो गुणित अनुपात का नियम आप लोग देख लेना, अभी मैं केमिकल कॉम्बिनेशन पढ़ाऊंगा तब आप लोगों को ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो गुणित अनुपात का नियम जो है वो डाल्टन ने दिया था, तो यहाँ पे John Dalton option number B is the correct answer. इस तरह से आप डायरेक्ट एक वर्ड देखेंगे और अपना आंसर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थियरी के कंसेप्ट को कैसे आप याद रखेंगे, क्योंकि भाई ये तो न्यूमेरिकल हो गई ना यार, ठीक है। चलो हमने ऑक्सीजन देखा, आपने बता दिया कि ऑक्साइड देख लिए तो गुणित अनुपात का नियम लगा दोगे, उसने डाल्टन डाल्टन ने उसका जो है प्रतिपादन किया था। चलिए ठीक है, यहाँ तक सही है। थियरी कैसे याद कराओगे हमको? जैसे हमसे पूछ लिया कि रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी, तो हम कहेंगे जो मेरी बकरियां थी वो रेडियो खोजती है। तो मेरी बकरी अगर रेडियो खोजती है, इसका मतलब है कि बकरी का मतलब हो गया बेकुरल, ठीक है। बकरी का मतलब क्या हो गया भाई? बेकुरल। जो बेकुरल थे वही रेडियो एक्टिविता की खोज किए थे, उन्होंने ही क्या किया था, रेडियो एक्टिविता की खोज की थी। तो यहाँ पे बेकुरल ने ही रेडियो एक्टिविता की खोज की थी। तो मेरी जो बकरी है वो रेडियो खोजती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी थोड़ा सा शानदार सा रेडियो एक्टिविटी से हम आपको कंसेप्ट देते हैं। जैसे आपका रेडियो एक्टिविटी से और भी कोई क्वेश्चन आ गया, जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ दिया कि भैया ईंधन के रूप में कौन कौन काम करता है, आपको ट्रिक याद रखना है भाई रेडियो एक्टिविटी वाले में कि यूपी में अगर बीड़ी पियोगे तो योगी जी का राज है, ठीक है, इसलिए यूपी में बीड़ी को नियंत्रण में पियो वरना जलकर नाश हो जाओगे, ठीक है। यूपी यानी कि यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम 200, प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस, ये दोनों ईंधन के रूप में कार्य करते हैं। किसके रूप में काम करते हैं भाई? ईंधन के रूप में काम कर, कार्य करते हैं। वी का मतलब हो जाता है विमंदक, वी का मतलब हो जाता है विमंदक, और डी का मतलब हो जाता है डी टू ओ, ठीक है। तो हैवी वाटर यानी कि डी टू ओ जो है विमंदक का, मॉडरेटर का काम करता है। वहीं जो के है, को का मतलब के यहाँ पे जो है वो कैडमियम की छड़ है, कैडमियम रॉड है, और ये नियंत्रक के रूप में काम करती है। किसके रूप में? नियंत्रक के रूप में कार्य करती है, कंट्रोलर के रूप में काम करती है। कहाँ पे? आपके कैडमियम जो है वो नियंत्रक के रूप में, कंट्रोलर के रूप में काम करती है रेडियो एक्टिविटी में, ठीक है। चलिए और वहीं बात करें कि शीतलक यानी कूलेंट का काम क्या करता है, तो जल कर नाश में जो ना है वो सोडियम को दिखाता है और स मतलब शीतलक यानी कि कूलेंट का काम करता है। तो जो सोडियम है वो कूलेंट का काम करता है। इस तरह से शानदार ट्रिक के माध्यम से देखो इतना तगड़ा तगड़ा क्वेश्चन मैं आज के इस सेशन में मात्र कम से कम कम से कम आपके यहाँ पे 40 नंबर का क्वेश्चन देके जा रहा हूं, कम से कम, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि एक विलयन में हाइड्रोजन आयन का सांद्रण एक गुणे दस पे घाते, देखो पीएच वैल्यू पीएच वैल्यू आपने पढ़ा होगा, टेंथ में भी पढ़ा होगा, ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा, अगर आपने ट्वेल्थ कर लिया तो पीएच वैल्यू बड़ा कठिन कठिन होता है यार करने में, मेरे समय में भी बहुत कठिन था, बहुत टफ था करना इस क्वेश्चन को, ठीक है। लेकिन आपके लिए टफ नहीं होगा, आप बहुत शानदार तरीके से बहुत ईजिली स्मूथली आंसर कर पाओगे, ठीक है। बस ध्यान क्या देना है कि हाइड्रोजन होना चाहिए आपके क्वेश्चन में और टेन की पावर में जो भी दिया हो उसको ध्यान देना है, ठीक है। क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन होना चाहिए और पीएच वैल्यू पूछ रहा हो तो हाइड्रोजन हो, पीएच वैल्यू पूछ रहा हो तो टेन की जो भी पावर होगी वो प्लस में हो माइनस में हो उससे नहीं मतलब है, उसके साइन को हटा देना और उठा करके लिख लेना, वही आंसर होगा। यानी टेन की पावर माइनस सेवन दिया है तो seven is the pH value, यानी पीएच वैल्यू क्या है भाई, सेवन है। पीएच वैल्यू प्लस में भी नहीं होती है, माइनस में भी नहीं होती है। तो याद रखना कि अगर आपका हाइड्रोजन दिया है क्वेश्चन में तो टेन की पावर ही आपका क्या होगा, पीएच वैल्यू होगा। ये डायरेक्ट ट्रिक है भाई, ये सबके बस की बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है। फिजिक्स आ चुका है, फिजिक्स में भी तो भाई ट्रिक चाहिए ना, फिजिक्स भी ट्रिक से सीखेंगे, आसानी से सीखेंगे, मजेदार मजेदार तरीके से सीखेंगे। तो यहाँ पे देखो फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान की अगर बात करें तो फिजिक्स में आपका सार्थक अंक से हर साल क्वेश्चन आ रहा है, सिग्निफिकेंट फिगर आपसे पूछे जा रहा है। Zero point zero six zero five zero में सार्थक अंकों की संख्या बतानी है। तो देखो सार्थक अंक पूछ रहा हो तो लेफ्ट हैंड साइड में जितने जीरो हों उनको काट दो। इस प्रश्न के अकॉर्डिंग नियम मैं बता रहा हूं कि जितने भी लेफ्ट हैंड साइड में, बाएं साइड में आपके जीरो हों उनको काट दो और बचे हुए अंकों को गिन लो। तो कितने अंक हैं, एक, दो, तीन और चार। तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर की संख्या हो गई चार। Option number D is the right answer. आप खुद सोच सकते हो कि मैं कितना पेन अपना खुद चला रहा हूं तो आपको कितना जो है चलाना पड़ेगा। चलो ये तो छोटे मोटे क्वेश्चन हो गए यार, ये कौन से क्वेश्चन होते हैं, ये परसेंटेज बता के दिखाओ। इलेवेंथ का क्वेश्चन है भैया, कक्षा ग्यारह का क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एंट्रेंस एग्जाम में। ऐसा नहीं है कि दसवीं लिख दिया तो टेंथ से प्रश्न पूछेगा, कक्षा बारह से भी पूछेगा, ठीक है। चलो आओ देखो कैसे इसको कर पाएंगे। क्वेश्चन दिया है कि गोले की त्रिज्या की मापन में त्रुटि जो है वो एक प्रतिशत है, एरर दे दिया है एक परसेंट का है। इसके आयतन यानी वॉल्यूम की गणना यानी कैलकुलेशन में त्रुटि होगी। अगर ये कह रहा है कि मापन में यानी त्रिज्या को मेजर करने में, यहाँ रेडियस को मेजर करने में एक परसेंट का एरर कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे इसके बात करें कि वॉल्यूम यानी आयतन में कितना एरर होगा, तो देखिए फार्मूले में जितने कांस्टेंट टर्म होते हैं, स्फीयर का गोले का आप आयतन यानी वॉल्यूम लिखें और वॉल्यूम में जितने कांस्टेंट टर्म होते हैं उनको हटा दीजिए, तो आपका जो फॉर्मूला मिलेगा वो क्या मिलेगा, आर का क्यूब मिलेगा। आर में कह रहा है ये एक परसेंट का एरर होगा, तो पहले फॉर्मूले में जितने कांस्टेंट टर्म हैं उनको हटा दीजिए और आपका जो भी यहाँ पे वेरिएबल टर्म बच जा रहा है उसको लिखिए। उसके बाद पावर में अगर कुछ भी दिया है उसको आगे भेजिए, गुणे में लिख लीजिए उस वेरिएबल टर्म के साथ, और जो भी एरर आपको दिया हुआ है उस टर्म में उसमें उसको पुट कर दीजिए। जैसे यहाँ थ्री इंटू are में एक परसेंट का एरर है यानी रेडियस में, तो यहाँ पे मैं एक परसेंट लिखूंगा और फाइनली यहाँ पे जो वॉल्यूम में एरर है, ठीक है, यानी वॉल्यूम में जो एरर होगा वो हमारा तीन परसेंट का एरर होगा। निकाल के देख लेना अपने कन्वेंशनल मेथड से, यही होगा राइट आंसर, ठीक है। तो ऐसे ही आप यूज करना, और ऐसा नहीं है भाई, ऐसा सिर्फ इसमें ही नहीं है, और भी मैं आपको बता सकता हूँ। जैसे मान लो आपको एक क्वेश्चन लगातार दे रहा है, ठीक है, मैं एक और क्वेश्चन इस पे कराना चाहूँगा कि ए में एक परसेंट का एरर है, बी में दो परसेंट का एरर है और सी में तीन परसेंट का एरर है, ठीक है, और आपसे पूछ रहा है ए क्यूब बी स्क्वायर और सी में आपसे एरर पूछ रहा है, ठीक है, तो आप इसमें कैसे एरर निकालेंगे? सिंपल है भाई, देखो जो भी वेरिएबल के ऊपर पावर है ना उसको पहले मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर दो, और जितने भी वेरिएबल्स हैं उनके बीच में प्लस लगाना है, उनके बीच में क्या लगाना है, प्लस लगाना है, ठीक है, और जितना भी यहाँ एरर दिया हुआ जो भी परसेंटेज में उसको पुट कर देना है सिंपली। तो थ्री मल्टीप्लाइड में ए में परसेंटेज एरर जो दिया है वो एक परसेंट दिया है, plus two multiplied by B में परसेंटेज एरर जो दिया है वो दो परसेंट दिया है, और सी में जो परसेंटेज एरर दिया है वो तीन परसेंट दिया है। तो यहाँ पे आप इसको रख लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, फाइनल आंसर आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे तीन परसेंट हो गया, यहाँ पे आपका चार परसेंट हो गया और यहाँ पे आपका तीन परसेंट हो गया, तो तीन तीन छः और प्लस चार आपका दस परसेंट का एरर इस क्वांटिटी में हो जाएगा। इसमें एरर आपका फाइंड करना था तो दस परसेंट का एरर यहाँ पे इस क्वांटिटी में है। अपने कन्वेंशनल मेथड से लगा के देख लेना और यही राइट आंसर आपका आएगा टेन परसेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे कार्य का सीजीएस मात्रक, सर यूनिट नहीं याद होती है, बहुत सारी यूनिट हैं सर, बहुत सारे क्वांटिटीज हैं, कैसे याद करें सर, ठीक है। तो अर्ज किया है कि तेरा कार्य करने के लिए बस अड्डा से जून में आऊंगा। कैसे आऊंगा? जून में आऊंगा, या कार्य करने के लिए बस अड्डा से जून में आऊंगा। तो देखो यहाँ पे जो ये स्टोरी बता रही है कि कार्य करने के लिए बस अड्डा से किस में आऊंगा, जून में आऊंगा। कब आऊंगा? जून में आऊंगा। तो जून में आऊंगा तो कार्य का मात्रक अर्ग, अर्ग होता है सीजीएस मात्रक में, डाइन सेंटीमीटर होता है, डाइन सेंटीमीटर अड्डा से यहाँ पे आएगा तो से मतलब सेंटीमीटर, अर्ग डाइन सेंटीमीटर होता है और जून मतलब जूल होता है, ठीक है। तो देखो कार्य का यूनिट निकल गया, अर्ग निकल गया, डाइन सेंटीमीटर निकल गया, जूल निकल गया, या अर्ज मैंने कहा था ना, तो अर्ज का मतलब भी अर्ग ही है यहाँ पे, ठीक है। तो अर्ग यहाँ पे किसका सीजीएस यूनिट है कार्य का, option number D is the perfect answer, यहाँ पे अर्ग एकदम परफेक्ट आंसर है, ठीक है।
चलिए, आप लोग क्वेश्चन कर रहे थे लगातार न्यू बैच के बारे में कि सर ये जो न्यू बैच है वो कब से स्टार्ट करेंगे आप, क्योंकि समय तो बहुत कम मिलता है तैयारी के लिए, तो कब से हम तैयारी कर पाएंगे, क्योंकि टाइम बहुत कम है। भाई मेरे लिए तो तैयारी कराना बहुत आसान है, तीस दिन की बात है, थर्टी डेज का टाइम होगा, ट्रिक के माध्यम से तगड़ी तैयारी कराएंगे, कोई तुम्हारे टक्कर में लग नहीं सकता है, ये मेरा दावा है। और मेरे पढ़ाए हुए जो बच्चे हैं वो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखनऊ से लेके गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कानपुर से लेके और जितने भी बेस्ट पॉलिटेक्निक हैं वहाँ तक हमारे बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, हज़ारों की संख्या में हैं, ठीक है। और उन सभी से मीटअप भी हम आपका करा देंगे। एक दिन आप सभी को उनके ज्वाइनिंग, उनका जो अलॉटमेंट लेटर्स है वो भी हम आपको दिखा देंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के रिक्वेस्ट पे मैंने उन सभी की काउंसलिंग भी कराई है, उनका एडमिशन भी कराया है और आपके लिए भी ये सभी हो सकता है। तो देखो भाई, न्यू बैच की अगर हम बात करें तो न्यू बैच आपका स्टार्ट होगा एक फरवरी से, सिर्फ आप लोगों के डिमांड पे। मैं पाँच मार्च से स्टार्ट करने वाला था आपके बोर्ड एग्जाम को देखते हुए, लेकिन बच्चों ने कहा कि नहीं सर हम अभी से तैयारी करेंगे, आप अब अगर एक महीने में एक बार पढ़ा सकते हो तो अगर अप्रैल तक, मई तक अगर हमको टाइम मिल जाए तो आप हमको तीन से चार बार पढ़ा सकते हैं, और तीन से चार बार अगर हम किन्हीं चीज़ों को पढ़ लेते हैं तो हमारे टक्कर में कोई भी नहीं आ सकता है। तो देखो भाई, एक फरवरी से मैं न्यू बैच स्टार्ट कर रहा हूँ, नया सेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, सभी बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ज्वाइन करने के लिए सभी रिलेवेंट स्टेट्स के लिए मैंने अलग अलग बैचेज बना रखे हैं, जो भी उनके रिलेवेंट रिलेवेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन है पॉलिटेक्निक के, जैसे यूपी के लिए और आईआईटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए विजय बैच है, बिहार के लिए योद्धा, बिहार के लिए लक्ष्य बैच है, झारखंड के लिए योद्धा बैच है और उत्तराखंड के लिए अभिनंदन बैच है। इन सभी बैचों में जाकर के आप इनरोल हो सकते हो। अगर इनरोल करने में तनिक भी समस्या आपको आती है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर क्या कर लेना, हमसे कांटेक्ट कर लेना, व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर लेना। व्हाट्सएप नंबर हम फटाफट से आप सभी के लिए लिख दे रहे हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine zero seven six nine two nine seven eight four, और साथ ही में टेलीग्राम जो ग्रुप है ना उसमें ज्वाइन हो जाओ फटाफट से, ठीक है। इस मैसेज कर देना इस ग्रुप पे, लिंक जो है टेलीग्राम का वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे ज्वाइन करने में कोर्स को आप हमको मैसेज करिए, आपकी समस्या तुरंत के तुरंत दूर की जाएगी। और I hope आज के इस सेशन में आपकी जितने भी डाउट्स होंगे आपके एग्जाम को लेकर के, अपने पॉलिटेक्निक परीक्षा को लेकर के, वो सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। यहाँ तक कि तैयारी कैसे होगी, क्रैक कैसे होगा एग्जाम, ये सारी तकलीफें आपकी दूर हो जाए हो गई होंगी। और अगर हो गई हैं ये सभी तकलीफें दूर तो सेशन को लाइक कर देना फटाफट से और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और उनको भी कह देना कि इस सेशन को ध्यान से सुनो, अपने सेशन को सुनने के बाद और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक ले लो, वहां से ज्वाइन कर लो बैच को, ठीक है, यानी कि वहां से ग्रुप को ज्वाइन कर लो। और साथ ही में हमारे official app the smart edu for you, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पहले the smart edu for you था इस प्लेटफॉर्म का नाम, वहां से जाकर के आप फटाफट से कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही रखूंगा, मिलूंगा किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।